Hello friends, welcome to Online Study Kingdom. दोस्तों, edrishti Navatra Current Affairs वार्षिकांक जनवरी से लेकर के दिसंबर तक जो अपडेटेड है पूरा वार्षिकांक है। हम लोग इस सीरीज़ में अभी तक जो कवर किए हैं टॉपिक वाइज कवर कर चुके हैं। इसके बाद राष्ट्रीय परिदृश्य को कवर किया गया है और आज की इस वीडियो में अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को देखेंगे। तो टॉपिक वाइज आपको पूरा वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो दो वीडियो अभी तक आपको मिल चुके हैं, पेज नंबर एक से लेकर के तीस तक टॉपिक वाइज कवर किया गया। दूसरा राष्ट्रीय परिदृश्य का रहा और आज की इस वीडियो में अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को कवर करेंगे। पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पर आपको मिलता रहेगा। इसके बाद पूरा जब कंप्लीट हो जाएगा पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। तो पेज नंबर बयालीस तक हम लोग कवर कर लिए थे। अब अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को देखेंगे। यदि आप इस बुक को अच्छे से कवर कर लोगे तो पीसीएस वगैरह जो भी एग्जाम आर ओ आर ओ के लिए, ठीक है, तो वो सब आपके लिए कवर हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको डेट वाइज दिया गया है। तो आप जिस मंथ का कवर करना चाहेंगे उस मंथ से भी आप कवर कर सकते हैं। पहला प्रश्न है कि दिसंबर 2022 में I C E O I C A O that is International Civil Aviation Organisation द्वारा जारी ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग 2022 में अड़तालीसवां रैंक प्राप्त हुआ है एक सौ सत्तासी देशों में। तो ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग किसके द्वारा जारी किया जाता है? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया जाता है। वर्ष 2018 में इस रैंकिंग में भारत 102 नंबर पर रहा है और अब कितनी रैंक है? 48 रैंक है। रैंकिंग में शीर्ष पर सिंगापुर है, दूसरे पर संयुक्त अरब अमीरात है और तीसरे पर दक्षिण कोरिया है। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2022 में कौन सा शब्द Oxford Dictionaries word of the year 2022 चुना गया है? यह है गोबलिन मोड। नवंबर 2022 में जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में भारत की रैंक है 101 कुल 133 देशों में। वहीं पर वर्ष 2021 में भारत की जो रैंक रही है वो अट्ठाईसवें नंबर पर रहा है। और नवंबर 2022 में जो जारी किया गया है यानी प्रतिभा वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में 101 रैंक मिली है। पहले नंबर पर स्विट्जरलैंड, दूसरे पर सिंगापुर, तीसरे पर डेनमार्क है। अगला है दिसंबर 2022 में जारी वैश्विक अल्पसंख्यक सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? पहला स्थान मिला है वैश्विक अल्पसंख्यक सूचकांक 2022 में।
एक दिसंबर 2022 को भारतीय नौसेना मार्कोस और यूएस नेवी सील के बीच संयुक्त नौसैन्य अभ्यास नौसैन्य विशेष बल अभ्यास अभ्यास संगम 2022 का सातवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? यह गोवा में शुरू हुआ है। यह अभ्यास पहली बार वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में आयोजित किया गया था। यह अभ्यास तीन सप्ताह तक चलेगा। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2022 में लंदन स्थित इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट नामक संस्था द्वारा जारी वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो रैंकिंग का यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। तो वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में भारत की रैंक है अड़सठ और कौन जारी करता है? तो लंदन स्थित इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट नामक संस्था के द्वारा जारी किया जाता है। पिछली बार इसकी रैंक इकहत्तरवें नंबर पर रही है और इस बार अड़सठवें पर है। और सूचकांक में टॉप थ्री में देखेंगे तो नंबर वन फिनलैंड है, दूसरा आयरलैंड है, तीसरा नॉर्वे है। अगला प्रश्न है कि 15 से 16 नवंबर 2022 के मध्य सत्रहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो यह बाली इंडोनेशिया में आयोजित किया गया है। इस सम्मेलन की अध्यक्षता इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो ने किया है। इसका theme recover together recover stronger था। इस सम्मेलन में शामिल एजेंडों के हिस्से में आयोजित तीन कार्य सत्र थे। पहला खाद्य एवं ऊर्जा सुरक्षा, दूसरा स्वास्थ्य, तीसरा डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। भारत ने औपचारिक रूप से एक दिसंबर 2022 को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण किया। 15 से 17 नवंबर 2022 के मध्य प्रथम वैश्विक मीडिया कांग्रेस 2022 का आयोजन कहां पर हुआ है? तो यह अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में, जिसका थीम था shaping future of the media sector. Theme क्या था? Shaping the future of the media sector. इस कार्यक्रम में भारत का प्रतिनिधित्व सूचना प्रसारण मंत्रालय की सचिव अपूर्व चंद्रा ने किया था। 14 से 17 नवंबर 2022 के मध्य अंतर्राष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? तो यह पटाया शहर थाईलैंड में, जिसका थीम रहा है family planning plus universal health coverage, innovate collaborate accelerate. इस सम्मेलन में भारत ने परिवार नियोजन नेतृत्व में उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 जीता है। भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जिसे कंट्री श्रेणी में यह पुरस्कार प्राप्त हुआ है। 15 से 18 नवंबर 2022 के मध्य गुणवत्ता नियंत्रण परिधि पर सैंतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 कहां पर संपन्न हुआ? तो यह जकार्ता इंडोनेशिया में, जिसका थीम था build back better through quality efforts. इसे इंडोनेशिया क्वालिटी मैनेजमेंट एसोसिएशन द्वारा आयोजित किया गया था। इस अवसर पर ऊंचाहार उत्तर प्रदेश अयोध्या से एनटीपीसी लिमिटेड की क्यूसी टीम ने इस सम्मेलन में स्वर्ण पदक पुरस्कार जीता है। तो यूपी स्पेशल के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है तथ्य। एक से तीन नवंबर 2022 के मध्य नागरिक हवाई परिवहन सेवा संस्थान एशिया प्रशांत सम्मेलन 2022 कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो गोवा में आयोजित हुआ है। थीम क्या था? थीम है वैश्विक सोच, क्षेत्रीय सहयोग, स्थानीय को पूरा करें। अगला प्रश्न है कि 14 नवंबर 2022 को जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को स्थान मिला है आठवां। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो जर्मन वॉच न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट एवं क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा जारी किया जाता है संयुक्त रूप से। जर्मन वॉच, ठीक है, तो पिछली बार आर ओ आर दो हज़ार इक्कीस वाले में पूछा भी लिया गया था किसके द्वारा जारी किया जाता है, कब जारी किया गया है? चौदह नवंबर। बस किसके द्वारा जारी किया जाता है? जर्मन वॉच, याद रखिएगा इंस्टीट्यूट। और यह चार श्रेणियों में देशों के प्रदर्शन को आकलित करता है। कौन कौन से चार श्रेणी है? नंबर वन ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, दूसरा है अक्षय ऊर्जा, और तीसरा है ऊर्जा उपयोग, और चौथा है जलवायु नीति। भारत की स्थिति जो है वर्ष 2023 की रिपोर्ट में आठवां स्थान रहा है, वहीं पर वर्ष 2022 की रिपोर्ट में दसवां स्थान मिला था। तो दो स्थान का सुधार हुआ है। कुल जो है उनसठ देशों में देखेंगे तो शीर्ष तीन स्थान जो है वो रिक्त रहे, तीन में कोई नहीं रहा है। चौथे पर डेनमार्क है, पांचवें पर स्वीडन और छठे पर चिली। तो इस तरह आपसे पूछा जाएगा। तो यदि एग्जाम में पूछा जाता है टॉप पर कौन रहा है तो आप लगाइएगा डेनमार्क। बाकी टॉप थ्री में कोई नहीं है रैंक के हिसाब से, लेकिन टॉप किसने किया है? डेनमार्क ने टॉप किया है। सबसे खराब पोजीशन जो रहा है वह ईरान का रहा है, उसके बाद सऊदी अरब रहा है, और इंडिया का जो स्थान है वो आठवां है। बस इतना ही याद रखना है। अब बढ़ते हैं आगे। रिपोर्ट के अनुसार प्रथम तीन स्थानों पर कोई भी देश नहीं बना सका, क्योंकि पेरिस समझौते लागू होने के बाद भी किसी देश द्वारा जलवायु परिवर्तन के खतरनाक प्रभावों की रोकथाम हेतु पर्याप्त कदम नहीं उठाए गए हैं। आठ से तेरह नवंबर 2022 के मध्य चालीसवां और इकतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? तो यह नोम पेन्ह कंबोडिया में। इसका थीम रहा है ASEAN ACT addressing challenges together. इस सम्मेलन के दौरान आसियान ने सैद्धांतिक रूप से तिमोर लेस्ते को अपने ग्यारहवें सदस्य के रूप में स्वीकार करने पर सहमति व्यक्त की है। किसको? तिमोर लेस्ते को। बारह नवंबर 2022 को उन्नीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन 2022 नोम पेन्ह कंबोडिया में आयोजित हुआ। इस सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है?
तो भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने। नवंबर 2022 में किस देश के चुनाव आयोग ने भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार को अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया है? तो यह नेपाल। 18 से 19 नवंबर 2022 के मध्य गृह मंत्रालय भारत सरकार द्वारा आतंकवाद के वित्त पोषण का मुकाबला करने से संबंधित तीसरा मंत्रिस्तरीय सम्मेलन नो मनी फॉर टेरर कहाँ आयोजित हुआ? तो यह नई दिल्ली में। 11 से 13 नवंबर 2022 के मध्य सोलहवें डायरिया रोग और पोषण पर एशियाई सम्मेलन 2022 कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो कोलकाता, पश्चिम बंगाल में, जिसका थीम रहा है सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से निम्न और मध्यम आय वाले देशों में हैजा, टाइफाइड और आंत संबंधी अन्य रोगों की रोकथाम व नियंत्रण, सार्स महामारी से आगे। 10 नवंबर 2022 को किस देश की मेजबानी में बिम्स्टेक के कृषि मंत्रियों की दूसरी बैठक 2022 वर्चुअली आयोजित हुई है? तो यह भारत में आयोजित हुई है। 11 से 12 नवंबर 2022 के मध्य पांचवां पेरिस पीस फोरम 2022 फ्रांस में आयोजित हुआ। यह फोरम किस वर्ष स्थापित हुआ था? तो यह वर्ष 2018 में स्थापित हुआ था। फोकस जो थीम रहा है वह था riding out the multi crisis. अगला प्रश्न है कि 6 से 20 नवंबर 2022 के मध्य जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 27 कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो इम्पोर्टेंट है कॉप 27 और यह शर्म अल शेख मिस्र में आयोजित हुआ है। इस सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने किया है। इस दौरान यहाँ इंडिया पवेलियन में एक साइड इवेंट में Bharat in our life time अभियान लॉन्च किया है। इसे पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, भारत सरकार और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के तहत प्राकृतिक इतिहास के राष्ट्रीय संग्रहालय द्वारा संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया है। यह 18 से 23 वर्ष के युवाओं को टिकाऊ जीवन शैली की संदेशवाहक बनने के लिए शुरू किया गया एक अभियान है। 8 नवंबर 2022 को जारी क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में, तो QS Asia university ranking important है। रैंकिंग 2023 में किस संस्था को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो चाइना की यह संस्था है पेकिंग यूनिवर्सिटी बीजिंग चाइना की। शीर्ष दो अन्य संस्थान है चाइना के बाद। दूसरे नंबर पर है national university of Singapore, Singapore का। तीसरा है सिन्हुआ यूनिवर्सिटी बीजिंग चाइना का ही।
भारत के कुल 118 विश्वविद्यालय और संस्थानों में शीर्ष जो पाँच हैं वो कौन कौन से हैं? तो क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में चालीसवां स्थान आईआईटी बॉम्बे को मिला है ओवरऑल, छियालीसवां स्थान आईआईटी दिल्ली को, वहीं पर आईएससी बंगलुरु को बावनवां स्थान मिला है, आईआईटी मद्रास को तिरपनवां है और आईआईटी खड़गपुर को इकसठवां स्थान मिला है। तो भारत के जो पांच शीर्ष हैं, तो क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंडिया का जो टॉप करने वाला है वो आईआईटी बॉम्बे है, जिसकी ओवरऑल रैंकिंग 40 है। जबकि नंबर वन पूरे वर्ल्ड में एशिया में कौन रहा है तो पेकिंग यूनिवर्सिटी चाइना की रही है। सात से 11 नवंबर 2022 के मध्य आधिकारिक सांख्यिकी के लिए डेटा और डेटा साइंस पर सातवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? तो योगा का योग्याकार्ता इंडोनेशिया में, जिसका थीम रहा है global challenge and importance of relevant and timely data. 19 से 20 जनवरी 2023 के मध्य दक्षिण एशियाई कृषि सम्मेलन कहां पर आयोजित किया जाएगा? यह काठमांडू नेपाल में। 7 से 9 नवंबर 2022 के मध्य विश्व की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय यात्रा प्रदर्शनियों में से एक वर्ल्ड ट्रैवल मार्केट 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? यह लंदन यूके में, जिसका थीम था the future of travel start now. पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार ने इस कार्यक्रम में सहभागिता किया। 27 अक्टूबर 2022 को भारत और यूरोपीय संघ के बीच प्रवासन और गतिशीलता पर छठी उच्च स्तरीय वार्ता 2022 कहां पर संपन्न हुई है? यह ब्रुसेल्स बेल्जियम में। अगला प्रश्न है कि 1 नवंबर 2022 को शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के शासनाध्यक्षों की परिषद की 21वीं बैठक 2022 वर्चुअली आयोजित हुई। इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो शंघाई सहयोग संगठन की शासनाध्यक्षों की परिषद में भारत का प्रतिनिधित्व केंद्रीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किया है। 2 से 13 नवंबर 2022 के मध्य विश्व के सबसे प्रसिद्ध पुस्तक मेलों में से एक इकतालीसवें शारजाह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन शारजाह यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ है। इस सम्मेलन की थीम क्या थी? इस सम्मेलन की थीम थी स्प्रेड द वर्ल्ड. इकतीस अक्टूबर से 3 नवंबर 2022 के मध्य अंतर्राष्ट्रीय पेट्रोलियम प्रदर्शनी और सम्मेलन ADIPEC 2022 कहाँ आयोजित हुआ? यह अबू धाबी यूनाइटेड अरब अमीरात में, जिसका थीम था the future of energy secure affordable and sustainable.
इसमें भारत का प्रतिनिधित्व केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने किया था। 27 से 30 अक्टूबर 2022 के मध्य पहला आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? तो पहला आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव 2022 बोगोर इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था। 26 अक्टूबर 2022 को अमेरिका स्थित संस्था वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट द्वारा जारी रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो rule of index rule of law index 2022 में भारत का स्थान है सतहत्तरवां स्थान है। कुल 140 देशों में सतहत्तरवां स्थान भारत का रहा है। टॉप करने वाले में टॉप थ्री नंबर वन डेनमार्क रहा, दूसरे पर नॉर्वे, तीसरे पर फिनलैंड रहा है और सबसे खराब जो पोजीशन रहा है वह वेनेजुएला का रहा है। तो भारत की स्थिति सतहत्तरवें स्थान पर रही, जबकि प्रीवियस जो रैंक रही है वह उन्यासीवीं, तो दो यहाँ पर अंकों का सुधार हुआ है, दो स्थान का। अगला है पंद्रह से सत्रह फरवरी 2023 के मध्य बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित होगा? तो इम्पोर्टेंट है और यह फिजी में आयोजित किया जाएगा। फिजी यह सम्मेलन आयोजित करने वाला प्रशांत क्षेत्र का पहला देश होगा। ज्ञातत ज्ञातत्व है कि ज्ञातव्य है कि पहला विश्व हिंदी सम्मेलन वर्ष 1975 ईस्वी में नागपुर महाराष्ट्र में आयोजित हुआ था। 24 से 25 अक्टूबर 2022 के मध्य अफ्रीका में शांति और सुरक्षा पर आठवां डकार इंटरनेशनल फोरम 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? यह सेनेगल में आयोजित हुआ है। अक्टूबर 2022 में वित्तीय कार्रवाई कार्यबल एफ ए टी एफ ने कितने वर्ष बाद पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर किया है? तो पाकिस्तान को चार वर्ष के बाद जो है वो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है। अगला प्रश्न है कि 18 से 21 अक्टूबर 2022 के मध्य नाइन्टियथ इंटरनेशनल होल नब्बे जो इंटरपोल महासभा 2022 कहाँ पर आयोजित हुई है? तो यह प्रगति मैदान नई दिल्ली में। 15 अक्टूबर 2022 को जारी वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो वैश्विक भूखमरी सूचकांक में भारत का स्थान 107वां है। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 जो जारी किया गया है वह संयुक्त रूप से दो गैर सरकारी संगठनों कंसर्न वर्ल्ड वाइड तथा बेल्ट हंगर हेल्प द्वारा। इसमें चार तरह के संकेतक हैं।
कौन कौन से हैं? इसमें अल्प पोषण देखा जाता है, बाल दुबलापन, बाल ठिगना पर और बाल मृत्यु दर या सूचकांक सौ आधार बिंदुओं के पैमाने पर। तो ये सब आपसे एग्जाम में पूरा इंपॉर्टेंट नहीं है, याद रखना है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो यह तो ये संयुक्त रूप से जो है दो गैर सरकारी संगठन है, Concern Worldwide plus Welt Hunger Help के द्वारा है। इंडिया की रैंक 101 में 107वें नंबर पर है। वहीं पर नंबर वन सबसे ज़्यादा जो भुखमरी है वो बेलारूस में है, दूसरा बोस्निया एवं हर हर्जेगोविना है, तीसरा जो है वो चिली है। चौथे नंबर पर यहाँ पर चाइना भी आ जाता है भुखमरी में। क्रोएशिया में आप देख सकते हैं पांचवा नंबर है। वहीं पर भारत की जो स्थिति है, भारत का जो नंबर है वह एक सौ सातवां स्थान है। और भारत की कैटेगरी इंपॉर्टेंट हो जाती है तो भारत को एक गंभीर स्थिति में रखा गया है। और पिछले वर्ष 2021 में 101 नंबर रहा है भुखमरी सूचकांक में, 2022 में आप देख पा रहे हैं 107 नंबर पर चला गया। तो याद रखना है ग्लोबल हंगर इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है, इंडिया की रैंक 107 है। साथ ही साथ नंबर वन कौन सा है तो बेलारूस नंबर वन रहा है सबसे ज़्यादा भुखमरी। तो भारत की 107 रैंक है। वहीं पर पड़ोसी देश में बंग श्रीलंका की चौंसठ नंबर है। बांग्लादेश भारत से सभी की स्थिति यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बिल्कुल सही है। चौरासी पाकिस्तान भी निन्यानवे पर है, लेकिन इंडिया वन हंड्रेड एंड सेवन पर है। अगला है कि 12 अक्टूबर 2022 को टाइम्स हायर एजुकेशन के प्रतिष्ठित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में किस संस्थान को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड यूके की है। शीर्ष दो अन्य संस्थान है Harvard University USA, University of Cambridge UK. तो यूके की टॉप पर है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड है, दूसरी जो है वो हार्वर्ड यूएसए की है, तीसरी जो है कैम्ब्रिज यूके की ही है। इस वर्ष की रैंकिंग में रिकॉर्ड 75 भारतीय विश्वविद्यालयों को शामिल किया गया है। वहीं पर भारत में जो टॉप किया है वो भारतीय विज्ञान संस्थान आईएससी बंगलुरु है। भारतीय विश्वविद्यालय की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा और यह शीर्ष 300 में शामिल एकमात्र भारतीय संस्थान रहा है। तो आईएससी बंगलुरु की जो रैंक है वो दो सौ इक्यावन से 300 के बीच में है। एग्जैक्ट रैंक नहीं दिया गया है, लेकिन टॉप पर जो है वो ऑक्सफोर्ड है और भारत में टॉप पर जो है आईएससी बंगलुरु है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला है अट्ठाईस से उनतीस सितंबर 2022 के मध्य आठवीं वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी समिट 2022 कहाँ पर आयोजित हुई है? दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में। इस समिति में भारत का प्रतिनिधित्व केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने किया है। नवंबर 2022 में किस संस्था ने 50 विश्व धरोहर स्थलों में अठारह हज़ार छः सौ हिमनदों पर एक सर्वे जारी किया है? तो यह यूनेस्को ने। इसके अनुसार वर्ष 2050 तक विश्व धरोहर स्थल का एक तिहाई हिस्सा समाप्त होगा। उनतीस सितंबर 2022 को जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022, तो इम्पोर्टेंट है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, इसमें भारत की जो रैंक है वो 40 हो गई है। तो लगातार आप देख पा रहे हैं इनोवेशन में सुधार होता जा रहा है। तो 40 रैंक है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो जारी किया जाता है वो किसके द्वारा? तो W I P O world intellectual property organisation के द्वारा जारी किया जाता है। इनोवेशन इंडेक्स वर्ष 2007 से प्रकाशित होने वाली इस रिपोर्ट का पंद्रहवां संस्करण है। तो बस आपको याद रखना इंडिया की रैंक कितनी है। तो गोल वर्ल्ड यानी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में इंडिया की जो रैंक है वह जो है चालीस है, टॉप फिफ्टी में जो है वो बना हुआ है और कुल 132 देशों को सम्मिलित किया गया था। तो जहां पर 2021 में आप देखेंगे जो इंडिया की रैंक रही वो छियालीस रही है और 2022 में जो इंडिया की रैंक हो गई है इनोवेशन इंडेक्स में वह चालीस हो गई है। वहीं पर स्विट्जरलैंड ने जो है टॉप किया है, दूसरे पर यूएसए है और तीसरे पर स्वीडन रहा है। सबसे निचले पायदान पर ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में नंबर जो है एक सौ बत्तीसवें स्थान पर गिनी रहा है, उससे थोड़ा ऊपर इराक, फिर बुरुंडी, इस तरह आप देख पा रहे हैं। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत की जो रैंक है वो 40 है, 2021 में जो रैंक रही वो छियालीस रही है। स्विट्जरलैंड ने जो है वो टॉप किया है और सबसे निचले पायदान पर गिनी रहा है। किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया जाता है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। 28 से उनतीस अक्टूबर 2022 के मध्य संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के काउंटर आतंकवाद समिति 2022 की बैठक किस देश में आयोजित की गई है? तो मुंबई, दिल्ली में। अक्टूबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष तक विमानों से कार्बन उत्सर्जन में शून्य प्राप्त करने के लिए नए लक्ष्य की घोषणा की है? तो कार्बन उत्सर्जन में शून्य, तो संयुक्त राष्ट्र ने टारगेट रखा है वर्ष 2050 तक। अक्टूबर 2022 में किस संस्था द्वारा वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2022 जारी किया गया है? तो वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2022 अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा जारी किया गया है। यह रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे से प्रतिवर्ष प्रकाशित की जा रही है। यह ऊर्जा क्षेत्र में अनुमानों एवं विश्लेषण का सर्वाधिक विश्वसनीय स्रोत होता है। इसके अनुसार वैश्विक उत्सर्जन वर्ष 2025 तक अपने चरम पर पहुंच जाएगा और वर्ष 2030 तक CO2 carbon dioxide के उत्सर्जन में इकतीस दशमलव पाँच गीगाटन तक की गिरावट हो सकती है। तो ये दोनों तथ्य अपने आप में इम्पोर्टेंट हैं। अक्टूबर 2022 में किस संस्था के द्वारा ग्लोबल फॉरेस्ट सेक्टर आउटलुक 2050 रिपोर्ट जारी किया गया है? यह संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन यूएनएफएओ के द्वारा। इसके अनुसार लकड़ी के उत्पादों की मांग में वृद्धि का अनुमान है और वर्ष 2050 तक प्राथमिक प्रसंस्कृत लकड़ी की मांग 2020 की तुलना में सैंतीस प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान है। 15 से 16 सितंबर 2022 के मध्य शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के राष्ट्राध्यक्षों की परिषद की 22वीं बैठक 2022 में कहां पर आयोजित हुई है? यह समरकंद, उज्बेकिस्तान में। उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति शावकत मिर्जियोयेव ने इस बैठक की अध्यक्षता की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया था। 11 से 15 सितंबर 2022 के मध्य international water association world water congress और प्रदर्शनी 2022 कहां पर आयोजित हुई? यह कोपेनहेगन, डेनमार्क में। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने इसमें भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया था और इसका जो थीम रहा वह था water for summer live cities. अगला है आपका 12 से 14 सितंबर 2022 के मध्य जी ट्वेंटी श्रम एवं रोजगार मंत्रियों की बैठक 2022 कहां पर संपन्न हुई है? तो यह बाली, इंडोनेशिया में संपन्न हुई है। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। 12 से 15 सितंबर 2022 के मध्य अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ द्वारा विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? तो यह India expo centre and mart greater Noida में। और इसका जो थीम था पोषण और आजीविका के लिए डेयरी। इससे पूर्व यह सम्मेलन भारत में वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में आयोजित हुआ था। 8 सितंबर 2022 को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी मानव विकास रिपोर्ट 2021-22 के अंतर्गत मानव विकास सूचकांक 2021 में किस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ है। ठीक है, जबकि भारत की रैंक एक सौ बत्तीस रही होगी। आइए हमें लिखा होगा। तो शीर्ष अन्य जो देश हैं, तो स्विट्जरलैंड जो है वो टॉप पर रहा है एक सौ इक्यानवे देशों में मानव विकास सूचकांक 2021 में।
वहीं पर जो इंडिया की रैंक है वह एक सौ बत्तीसवें स्थान पर है। तो नंबर वन स्विट्जरलैंड, दूसरा नॉर्वे है, तीसरा आइसलैंड है, सबसे अंतिम जो पायदान पर वह दक्षिण सूडान है। मानव विकास सूचकांक में भारत 132 स्थान पर है, जबकि 2020 में इसका जो स्थान रहा 131 रहा है, तो 132वें पर फिसल गया है मानव विकास सूचकांक में। अगस्त 2022 में कुशमैन और वेकफील्ड की एशिया प्रशांत में शीर्ष तकनीकी केंद्रों पर जारी रिपोर्ट में किस भारतीय शहर को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह बंगलुरु शहर को जो है दूसरा स्थान मिला है, जबकि चाइना का जो बीजिंग शहर है इसे पहला स्थान प्राप्त हुआ है। सितंबर 2022 में घोषित यूनेस्को को global network of learning cities सूची में कितने भारतीय शहरों को शामिल किया गया है? तो तीन भारतीय शहरों को शामिल किया गया है। तेलंगाना का वारंगल शहर है और केरल के दो शहर नीलांबुर एवं त्रिशूल हैं, त्रिशूर हैं। अगला है 16 सितंबर 2022 को आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की 19वीं बैठक 2022 कहाँ पर आयोजित हुई है? तो सीएम रीप सिटी कंबोडिया में। सितंबर 2022 में इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क मंत्रिस्तरीय बैठक 2022 कहाँ संपन्न हुई? लॉस एंजल्स यूएसए। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2022 में जारी ग्लोबल क्रिप्टो एडाप्टेशन इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत चौथे नंबर पर है और वियतनाम को पहला स्थान मिला है। अगस्त 2022 में भारत सरकार द्वारा देश के किस लोक नृत्य को यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है? यह गुजरात का प्रसिद्ध लोक नृत्य है गरबा। अगस्त 2022 में कौन सा देश मासिक धर्म उत्पाद निःशुल्क उपलब्ध कराने वाला विश्व का पहला देश बना है? तो यह स्कॉटलैंड है। जुलाई 2022 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा किसे मानव अधिकार घोषित किया गया? यह स्वस्थ पर्यावरण को। जुलाई 2022 में शंघाई सहयोग संगठन ने किस शहर को वर्ष 2022-23 के लिए अपनी पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी के रूप में घोषित किया है? यह यूपी स्पेशल करंट अफेयर्स भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, वाराणसी उत्तर प्रदेश को। जुलाई 2022 में टाइम मैगजीन द्वारा जारी विश्व के 50 महानतम स्थलों की सूची में भारत के किन दो स्थानों को शामिल किया गया है? तो यह अहमदाबाद। उच्च शिक्षा के लिए हम केरल को जो है इको टूरिज्म हॉटस्पॉट के रूप में। जुलाई 2022 में भारत के किस पड़ोसी देश में स्टार्टअप क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के लिए पहला कैंपस आधारित आईटी बिजनेस इंक्यूबेटर शुरू हुआ है? तो यह बांग्लादेश में।
अगस्त 2022 में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? इंपॉर्टेंट है और यह पराग्वे में किया गया है। अगस्त 2022 में अमेरिकी सीनेट ने किन दो देशों को नाटो में शामिल होने को मंजूरी दी है? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, नाटो में शामिल होने वाले दो देश हैं स्वीडन और फिनलैंड। जुलाई 2022 में किस देश ने वर्ष 2024 तक के बाद वर्ष 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का निर्णय लिया है? तो ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है और यह रसिया है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का निर्णय लिया है वर्ष 2024 से। जुलाई 2022 में भारत किस देश किस भारत किस वर्ष के लिए अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए भारत को यूनेस्को के 2003 कन्वेंशन की अंतर सरकारी समिति में चुना गया? तो 2022 से 26 के लिए इम्पोर्टेंट है। जुलाई 2022 में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो 146 देशों में 135वें नंबर पर है भारत वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में। वहीं पर इस सूचकांक में आइसलैंड टॉप पर है, दूसरे पर फिनलैंड, तीसरे पर नॉर्वे है, जब से जबकि सबसे निचले पायदान पर अफगानिस्तान है। तो याद रखना है, वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में इंडिया की रैंक है 135 और सबसे नंबर वन पर जो है वो आइसलैंड है और सबसे ख़राब जो पोजीशन है वो अफगानिस्तान की है। और इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यह विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है, तो ये भी आपके एग्जाम में पूछ लिया जा सकता है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक। अगला प्रश्न बनता है कि जून 2022 में जारी QS best student series ranking 2023 में छात्रों के लिए विश्व के सबसे बेहतर शहरों की सूची में किस शहर को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? क्या यूनाइटेड किंगडम का लंदन शहर है। इसमें भारत के तीन शहर भी शामिल हैं। मुंबई को ओवरऑल 103वां स्थान मिला है, बंगलुरु 114वें नंबर पर है, चेन्नई 125वें नंबर पर है। अगला है उनतीस से 30 जून 2022 के मध्य नाटो शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ पर संपन्न हुआ? मैड्रिड स्पेन में संपन्न हुआ है। यह सम्मेलन वर्ष 2023 में लिथुआनिया में प्रस्तावित है।
जून 2022 में किन दो अफ्रीकी देशों को राष्ट्रमंडल देशों के समूह में शामिल किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो राष्ट्रमंडल देशों के समूह में दो अफ्रीकी देशों को शामिल किया गया है। पहला है गैबान और दूसरा है टोगो। इसके साथ ही यानी दो अफ्रीकी देश, पहला गैबान और दूसरा क्या है टोगो। तो दोनों देशों को मिलाकर अफ्रीकी टोटल जो राष्ट्रमंडल देशों की संख्या हो गई वह 56 हो गई है। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स में रहने के लिए अच्छे शहरों की सूची में किस शहर को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी किया जाता है और इसमें जो है रहने के लिए लिवेबिलिटी है ना, तो इसमें रहने के लिए सबसे अच्छा जो शहर है नंबर वन वह कौन सा है? तो वियना शहर है ऑस्ट्रिया का। और इसमें कुल एक सौ बहत्तर शहरों को रैंकिंग दी गई है, जिसमें रहने योग्य सबसे अच्छे अन्य शीर्ष चार शहर, तो दूसरे पर कोपेनहेगन है, पहले पर वियना ऑस्ट्रिया है, दूसरे कोपेनहेगन डेनमार्क का है, तीसरा ज्यूरिख स्विट्जरलैंड का है। तो इस तरह आप देख पा रहे हैं, नंबर वन को आप याद रखिएगा, टॉप थ्री तक याद रख सकते हैं, ठीक है। बहुत टफ बना देंगे तो तीन में से कोई एक पूछ लेंगे, या टॉप थ्री में कौन सा शामिल नहीं है इस तरह पूछ लेंगे। और इसी के साथ साथ रहने योग्य विश्व के पांच सबसे खराब शहर, सबसे जो खराब शहर है वो दशमिक सीरिया का है, एक सौ बहत्तरवें नंबर पर है, नंबर वन वियना ऑस्ट्रिया का है। तो इस तरह आपको याद रखना है। यहाँ टॉप फाइव में इंडिया का कोई शहर नहीं है, नीचे से टॉप फाइव में भी इंडिया का कोई शहर नहीं है। बढ़ते हैं आगे, तो आपसे यही जो पूछा जाएगा सबसे रहने योग्य शहर वियना ऑस्ट्रिया है, सबसे खराब दशमिक सीरिया का होगा। अगला है आपका तेईस से चौबीस जून 2022 के मध्य चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2022 किस देश की मेजबानी में वर्चुअली आयोजित किया गया है? यह चाइना की मेजबानी में, जिसका मुख्य विषय था वैश्विक विकास के नए दौर के लिए उच्च गुणवत्ता की वृक्ष भागीदारी को बढ़ावा। जून 2022 में किस देश ने अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट, इंपॉर्टेंट है, किस देश ने अपना पहला पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी लॉन्च किया है? यह दक्षिण कोरिया ने लॉन्च किया है। 22 जून 2022 को किस देश की मेजबानी में ब्रिक्स बिजनेस फोरम 2022 की वर्चुअली आयोजित की गई है? यह जो है चाइना में आयोजित हुआ है।
जून 2022 में Institute for Economics and Peace द्वारा जारी वैश्विक शांति सूचकांक, वैश्विक शांति सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत का स्थान 135वें नंबर पर है और Institute for Economics and Peace द्वारा जारी किया गया सूचकांक है। एक सौ तिरसठ देशों में 135 नंबर पर भारत का स्थान है। ठीक है, अगला देखो, अगला प्रश्न है। तो यहाँ पर शायद पहला अंक नंबर नहीं दिया है, इंडिया की रैंक दी है, बाकी आप डिटेल में पढ़ते हो, कई बार पढ़ चुके होंगे, पुराना करंट अफेयर्स यह जून का है। ठीक है, तो शांति सूचकांक में 135 है, वहीं पर जो आइसलैंड है वो जो है टॉप पर बना हुआ है। आगे देखते हैं, जून 2022 में जारी सतत विकास लक्ष्य सूचकांक एवं डैशबोर्ड 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2022, यहाँ पर इंडिया की रैंक है सूचकांक एवं डैशबोर्ड 2022 में एक सौ तिरसठ देशों में 121वें स्थान पर भारत की रैंक। तो भारत की रैंक कितनी है? 121 रैंक हो गई है। पहले कितनी थी? 120 रैंक थी 2021 में। तो 2021 में रैंक थी कितनी? 120, और 2022 में कितनी हो गई? 121। ठीक है, तो 22 है 21 हो गई, अब भी 21 थी तो 20 थी। इस तरह यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। फिनलैंड ने टॉप किया है, सबसे खराब कंडीशन एक सौ तिरसठ नंबर दक्षिण सूडान का रहा है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के नए अस्थायी सदस्य चुने गए हैं, तो यह इक्वाडोर, जापान, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्जरलैंड को। सर्वाधिक शांतिमय शीर्ष तीन देश कौन से हैं? ये बीच में कहाँ घुसेड़ दिए इसमें लाके? अच्छा, ये जो है जो है आपका अभी पढ़ के आ रहे हो, जो वैश्विक शांति सूचकांक रहा 135 रैंक यहाँ पर है ना, इन्होंने जो है इसके नीचे ना दे करके यहाँ पर ले आए इसको। ठीक है, तो इस तरह याद रखिएगा। ठीक है, शांति सूचकांक 135 यहाँ था, इनको यहाँ थोड़ा देना तो इन्होंने ये ब्रेकट यहाँ उठा के कर दिया। तो बस इतना याद रखो, वैश्विक शांति सूचकांक में इंडिया की रैंक 135 है, नंबर वन पर जो है वो सर्वाधिक शांति में आइसलैंड है, दूसरा न्यूजीलैंड, तीसरा आयरलैंड है। सर्वाधिक अशांत पूछा जाता है तो अफगानिस्तान लगाइएगा। ठीक है, तो इंडिया की रैंक शांति सूचकांक में कितनी है वैश्विक? 135 है। नंबर वन आइसलैंड है, सबसे खराब पोजीशन अफगानिस्तान की है। विश्व का सर्वाधिक शांतिपूर्ण क्षेत्र अगर पूछा जाता है क्षेत्र, तो क्षेत्र भी आपसे जो है पीसीएस वगैरह में पूछा जा चुका है।
तो यदि आप कंट्री देखोगे, आइसलैंड यूरोपियन कंट्री में जाओगे तो यूरोप से शांत हो जाएगा। इस तरह न्यूजीलैंड, आयरलैंड, आइसलैंड ये सब यूरोपियन कंट्री हैं। तो विश्व का सर्वाधिक शांतिपूर्ण क्षेत्र यूरोप होगा। विश्व का सबसे कम शांतिपूर्ण अफगानिस्तान, यमन, इस तरह सीरिया, तो यह मध्य पूर्व उत्तरी अफ्रीका में पढ़ेंगे। एक सौ इक्की, दो हज़ार इक्कीस में एक सौ पैंतीस स्थान पर था और 2022 में भी 135 पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बन रहा है कि 15 जून 2022 को आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2022 में जारी की गई रिपोर्ट जो है, तो इस सूचकांक में किस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो डेनमार्क ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। एक सौ तिरसठ देशों की सूची में शीर्ष स्थान किसका है? डेनमार्क है, दूसरा स्विट्जरलैंड है, तीसरा सिंगापुर, चौथा स्वीडन, पांचवा हांगकांग है। वहीं पर सबसे खराब पोजीशन पर वेनेजुएला है, सबसे निचले पायदान पर है। तो सबसे अच्छा, सबसे खराब और इंडिया की रैंक याद रखो, इतना ही पर्याप्त होगा। तो आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2022 में इंडिया की रैंक कितनी है? तो सैंतीस रैंक है। वहीं पर 2021 में तिरालीस रैंक हुआ करती थी। नंबर वन कौन है 2022 में? तो नंबर वन जो टॉप पर है उसी को याद रखो, ठीक है। आईएमडी प्रतिस्पर्धात्मकता, तो डेनमार्क जो है वो टॉप पर है। सबसे खराब पोजीशन पर कौन सा है? तो सबसे निचले पायदान पर देखोगे तो वेनेजुएला है, ठीक है। इतना ही याद रखो, आगे बढ़ते हैं। तो सूचकांक इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो सूचकांक से संबंधित तीन चार तथ्यों को ध्यान रखना है, कौन जारी करता है, इंडिया की रैंक वर्तमान में कौन सी है, पिछले ईयर में कौन सी रही है, खासकर पीसीएस वगैरह के लिए, साथ ही साथ किस कंट्री ने टॉप किया है और सबसे खराब पोजीशन किसकी रही है, इतना याद रखो पर्याप्त होगा। 9 जून 2022 को अंकटाड द्वारा विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 जारी की गई। तो इम्पॉर्टेंट रिपोर्ट हो जाती है और इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर्प्रवाह वाले देशों में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो यूएसए को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है तीन सौ सड़सठ बिलियन डॉलर के साथ। तो तीन सौ सड़सठ के साथ क्या है? यूएसए है नंबर वन। इसके आधे में चले जाएंगे तो एक सौ इक्यासी बिलियन डॉलर के साथ चाइना दूसरे पर है, तीसरे पर जो है हांगकांग है चाइनीज, तो 141 बिलियन डॉलर के साथ है। वहीं पर इंडिया की रैंक सातवें स्थान है पूरे विश्व में, कितना? तो ये 45 बिलियन डॉलर की जो है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के साथ वर्ष 2021 में। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में किस संस्थान अथवा विश्वविद्यालय को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो एमआईटी को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है यूएसए का, Massachusetts Institute of Technology MIT. शीर्ष अन्य तीन संस्थान यहाँ पर देख सकते हैं। दूसरे नंबर पर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज यूके की है, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग तीसरे यूएसए है, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड यूके की जो है ये चौथे नंबर पर है। वहीं पर तीन भारतीय संस्थान भी शामिल हैं। तो भारत में टॉप करने वाला भारतीय विज्ञान संस्थान आईएससी बंगलुरु है, जो कि ओवरऑल रैंक 155 है। आईआईटी बॉम्बे एक सौ बहत्तर, आईआईटी दिल्ली तो यह एक सौ चौहत्तर में। तो भारत में टॉप पर जो है आईएससी बंगलुरु है, ओवरऑल रैंकिंग एक सौ पचपनवीं है, जबकि टॉप पर कौन सी है? तो एमआईटी है यूएसए की। बढ़ते हैं आगे। जून 2022 में जारी पर्यावरण निष्पादन सूचकांक that is environmental performance index 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ईपीआई 2022 में भारत का स्थान एक सौ अस्सीवां है। इस स्थान को सबसे निचले पायदान पर रखा गया है भारत को, जिसको जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है स्वीकार ही नहीं किया है इस इंडेक्स को, भारत की जो मिनिस्ट्री है। वर्ष 2020 में भारत इस सूचकांक में एक सौ अड़सठवें स्थान पर था। कुल 180 देशों की रैंक निकाली गई 2022 में, जिसमें भारत सबसे निचले पायदान पर रहा है और सबसे अच्छी पोजीशन डेनमार्क की रही है, दूसरा यूके, तीसरा फिनलैंड रहा है। आगे देखते हैं, 12 मई 2022 को दूसरा जो वैश्विक कोविड वर्चुअल शिखर सम्मेलन वह किस देश की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था? तो अमेरिका की। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में लंदन यूके स्थित टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में किस संस्थान अथवा विश्वविद्यालय को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह सिंधुआ यूनिवर्सिटी चाइना की। सूची में इकतीस देशों के छः सौ सोलह विश्वविद्यालयों को शामिल किया गया है। सूची में शामिल शीर्ष तीन अन्य संस्थान विश्वविद्यालय, जिसमें दूसरे पर पेकिंग यूनिवर्सिटी चाइना की, तीसरा नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, चौथा है यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग चाइना।
सूची में सौ संस्थानों में भारत जो है, यानी टॉप हंड्रेड में भारत के मात्र चार संस्थान हैं। आईएससी बंगलुरु है बयालीसवें overall, JSS academy of higher education and research पैंसठवें स्थान पर, आईआईटी रोपड़ अड़सठवें स्थान पर और आईआईटी इंदौर चौरासीवां स्थान प्राप्त किया है। जून 2022 में जारी विश्व के सबसे तेज सुपर कंप्यूटरों की टॉप फाइव हंड्रेड में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? ये यूएसए का जो फ्रंटियर है ये फुगाकू जापान को पछाड़ दिया और नंबर वन पर आ गया है। दूसरे पर फुगाकू जापान का और तीसरा ल्यूमी फिनलैंड का रहा है। चौथे पर समिट है, पांचवें पर यूएसए के। तो दूसरा जो है पहले पर फ्रंटियर यूएसए का, बाकी चार पांच भी यूएसए के ही है, समिट और सियरा। बीच में फुगाकू जापान का दूसरा है, ल्यूमी फिनलैंड है। वहीं पर टॉप फाइव में शामिल जो भारतीय सुपर कंप्यूटर हैं, जिसमें परम सिद्धि ने एक सौ ग्यारहवां स्थान प्राप्त किया है, प्रत्यूष एक सौ बत्तीसवें स्थान पर और मेहर दो सौ उनचासवां स्थान शामिल लिया है टॉप फाइव हंड्रेड में। तो टॉप फाइव में तीन है भारत के, एक सौ ग्यारहवां स्थान परम सिद्धि है, एक सौ बत्तीसवां स्थान पर प्रत्यूष है और मिहिर जो है दो सौ उनचासवें स्थान पर है। मई 2022 में टाइम मैगजीन द्वारा वर्ष 2022 के सब सबसे प्रभावशाली सूची में कितने भारतीयों को शामिल किया गया है? तीन भारतीयों को शामिल किया गया है। सूची में शामिल भारतीय एवं श्रेणी दे रखी है। तो प्रसिद्ध उद्योगपति गौतम अडानी जो है वो टाइटन्स श्रेणी में है। उच्चतम न्यायालय की वकील करुणानंदी लीडर्स की श्रेणी में, कश्मीरी मानवाधिकार कार्यकर्ता खुर्रम परवेज जो है लीडर्स की श्रेणी में है। 24 मई 2022 को विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो चौवनवां स्थान मिला है। विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक। तो पीसीएस वगैरह में पूछा भी जा चुका है कि यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक कौन जारी करता है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। हो सकता कंफ्यूज हो जाए क्योंकि यात्रा और पर्यटन की बात की गई है, दिमाग ना जाए तो याद रखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ही जारी किया जाता है। 2022 में जो रैंक है वह चौवनवां स्थान है भारत का। तो कुल 117 देशों में भारत की रैंक कितनी है? तो भारत की रैंक है चौवन। कितनी दोस्त? चौवन। तो याद रखिएगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया गया है क्या? यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक, यानी जो आपका travel and tourism development index 2022 में जारी किया गया है, 2022 में जारी किया गया है। तो इंडेक्स है कौन सा? ट्रैवल एंड टूरिज्म डेवलपमेंट जो इंडेक्स है यह 2021 है, जो कि 2022 में जारी किया गया। इंडिया की रैंक कितनी है? चौवनवीं रैंक है। और आप जानते हो हर दो सा, दो साल पर जारी किया जाता है, इसलिए यहाँ पर दो साल का भी दिया होगा कि 2019 में जो रैंक रही है वह छियालीस रही है, तो अच्छी पोजीशन रही है। लेकिन 2021 में देखेंगे तो यह पोजीशन चौवनवीं पर हो गई। ठीक है, तो वहीं पर जापान ने टॉप किया है, दूसरे पर यूएसए रहा, तीसरे पर स्पेन रहा है। सबसे खराब पोजीशन चाड की रही है। तो यात्रा और विकास पर्यटन सूचकांक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है, हर दूसरे साल पर जारी किया जाता है। 2021 में इंडिया की रैंक चौवन रही है, 2019 में इंडिया की रैंक छियालीस रही है। और जापान ने 2021 में टॉप किया है, यूएसए दूसरे पर, तीसरे पर स्पेन है, सबसे खराब चाड रहा है। बस आगे बढ़ते हैं। 5 मई 2022 को महानिदेशक स्तर पर भारत ब्रिटेन राष्ट्रमंडल वार्ता 2022 कहाँ संपन्न हुई? नई दिल्ली में। 4 मई 2022 को दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ है? तो कोपेनहेगन डेनमार्क में। इसमें पांच नॉर्डिक देश डेनमार्क, फिनलैंड, आइसलैंड, स्वीडन और नॉर्वे के प्रधानमंत्रियों ने भाग लिया है और प्रधानमंत्री मोदी ने भी भारत का प्रतिनिधित्व किया है। 26 अप्रैल 2022 को खाद्य सुरक्षा पर विश्व व्यापार संगठन का उच्च स्तरीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में, जहां पर डब्ल्यूटीओ का क्या है मुख्यालय। 4 मई 2022 के मध्य आपदा अवरोधी अवसंरचना पर चौथा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? यह हाइब्रिड प्रारूप में नई दिल्ली में। 21 से 24 अप्रैल 2022 के मध्य पेरिस फ्रांस में आयोजित पेरिस पुस्तक महोत्सव किस देश को मुख्य अतिथि देश के रूप में नामित किया गया था? तो पेरिस पुस्तक महोत्सव जो कि आयोजित हुआ था पेरिस फ्रांस में, इसमें मुख्य अतिथि देश के रूप में भारत जो है वो नामित किया गया था। अगला है आपका सूचकांक विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है, जो कि reports without reporters without borders द्वारा जारी किया जाता है हर साल। और विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में इंडिया की रैंक 150 है, 150वां स्थान है। तो 180 देशों में इंडिया की रैंक कितनी है? 150 है। समझ पा रहे हैं? 150, पहले 146 थी, अब 146 से फिसल कर सीधे 150।
कितनी? 150 हो गई है। ठीक है, तो आप कल न्यूज़ में देखते होंगे, अगर किसी चीज़ की अच्छी रैंक आ जाती है उसको दौड़ाते हैं इतनी स्पीड में मीडिया वाले, लेकिन अपनी रैंक अगर कभी नहीं दिखाते हैं मीडिया वाले कि हम 150वें स्थान पर गए हैं। शीर्ष पांच देशों में नॉर्वे नंबर वन है, डेनमार्क दूसरे पर है, तीसरे पर स्वीडन है। तो याद रखना है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो संस्था कौन सी है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है। रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को। वर्ष 2022 में इंडिया की रैंक 150 है, इसके पहले 121 में इसकी रैंक 146 हुआ करती थी, तो चार अंक फिसल कर यहाँ पहुँच गया 150वें स्थान। सबसे खराब पोजीशन देखोगे तो यह नॉर्थ कोरिया की है, उत्तरी कोरिया की। और अपने पड़ोसी देशों में देखेंगे, अच्छा माफ़ी चाहेंगे, इंडिया 2021 में 146 में 142 रही है। ठीक है, तो सीधे आठ अंक जो है यहाँ पर लुढ़का, आठ स्थान नीचे चला गया है, माफ़ी चाहेंगे। 150 रैंक 122 में है और 21 में 142 स्थान हुआ करता था। सबसे खराब पोजीशन उत्तर कोरिया है और नॉर्वे नंबर वन है। इसके अलावा पड़ोसी देशों में देखेंगे दोस्त, पड़ोसी में जो है भूटान जो है वो तैंतीसवें नंबर पर है, नेपाल छिहत्तरवें है, श्रीलंका एक सौ छियालीसवें स्थान पर है, पाकिस्तान का एक सौ सत्तानवा नंबर है। वहीं बांग्लादेश देखेंगे तो एक सौ बासठवें नंबर पर है और चीन एक सौ पचहत्तरवें नंबर पर है। तो इंडिया से खराब पोजीशन चाइना की भी है, बांग्लादेश की भी है, पाकिस्तान की भी है, बाकी भूटान, नेपाल, श्रीलंका भारत से थोड़ा अच्छी पोजीशन में है। अगला प्रश्न है कि 25 से 27 अप्रैल 2022 के मध्य रायसीना डायलॉग का सातवां संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ। इसका मुख्य विषय था Terra Nova impatient impatient and imperilled. यह भू राजनीति और भू अर्थशास्त्र पर भारत का प्रमुख सम्मेलन है जो वर्ष 2016 से प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। यह ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के सहयोग से विदेश मंत्रालय भारत सरकार के सहयोग से आयोजित किया जाता है। यूरोपीय आयोग की अध्यक्ष उर्सुला वान डेन लेन उद्घाटन सत्र में बतौर मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई थीं। 11 अप्रैल 2022 को प्रधानमंत्री मोदी और किस देश के राष्ट्रपति के बीच वर्चुअल बैठक आयोजित हुई? तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन और भारत की प्रधानमंत्री मोदी। दोनों नेताओं ने कई क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों जैसे कोविड नाइन्टीन महामारी, आर्थिक सुधार, जलवायु कार्यवाही, दक्षिण एशिया, प्रशांत भारत प्रशांत क्षेत्र में हालिया घटनाक्रम और यूक्रेन की स्थिति पर विचारों का आदान प्रदान किया। पाँच अप्रैल 2022 को अरबपतियों की छत्तीसवीं वार्षिक फोर्ब्स सूची 2022 जारी की गई। इस सूची में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो टेस्ला स्पेस एक्स के प्रमुख एलन मस्क, जिनकी कुल संपत्ति 219 बिलियन डॉलर है। वहीं पर इस सूची में दूसरे नंबर पर जेफ बेजोस, जिनकी कुल संपत्ति एक सौ इकहत्तर बिलियन डॉलर। और भारत की सर्वाधिक जो अमीर है वो भारतीय मुकेश अंबानी, जिनकी नब्बे दशमलव सात बिलियन डॉलर की कुल संपत्ति के साथ दसवें स्थान पर रहे हैं ओवरऑल रैंकिंग में। सूची में कुल जो अरबपति हैं वो दो हज़ार छः सौ अड़सठ, जिनकी कुल संपत्ति बारह दशमलव सात ट्रिलियन डॉलर। इसके अलावा विश्व की सर्वाधिक धनी महिला फ्रांस की लॉरियल फ्रांस की लॉरियल की Francoise Bettencourt Meyers and family, जिनकी कुल संपत्ति चौहत्तर दशमलव आठ बिलियन। और भारत की सर्वाधिक अमीर महिला सावित्री जिंदल एवं फैमिली रही, जिनकी कुल वेल्थ सत्रह दशमलव सात बिलियन डॉलर रही। वहीं पर विश्व में सर्वाधिक, इस रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सर्वाधिक जो अरबपति हैं वह यूएसए के हैं, सात सौ पैंतीस हैं। चाइना से छः सौ सात अरबपति हैं, जबकि भारत से एक सौ छाछठ अरबपति हैं। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2022 में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने भारतीय मूल की किस अमेरिकी राजनयिक महिला को माली में अपना राजदूत नामित किया है? तो यह रचना सचदेव कोर कोरहोने है। संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन और आर बर्डे आर्बर डे फाउंडेशन ने भारत के किन दो शहरों को tree cities of the world 2021 प्रदान किया है? तो रूप में जो मान्यता दी है यह मुंबई और हैदराबाद है। Tree cities of the world 2021 मान्यता प्राप्त मुंबई और हैदराबाद। अप्रैल 2022 में किसके द्वारा लिखित पुस्तक टॉम्ब ऑफ सैंड इम्पोर्टेंट है? तो इसको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए अंतिम छः में चयनित होने वाली पहली हिंदी पुस्तक बन गई। तो यह गीतांजलि श्री की है टॉम्ब ऑफ सैंड। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में जारी भारत टीबी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में देश में टीबी के मामलों में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? तो उन्नीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। वर्ष 2021 के दौरान अधिसूचित टीबी रोगियों की कुल संख्या उन्नीस लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ इक्यासी थी, जबकि वर्ष 2020 में यह संख्या सोलह लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ इकसठ थी। वहीं देश में वर्ष 2019 से 20 के बीच सभी प्रकार की टीबी से मृत्यु दर में 11 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। वैश्विक टीबी रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत में वर्ष 2020 के लिए टीबी के सभी रूपों की अनुमानित घटना प्रति एक लाख जनसंख्या पर एक सौ अट्ठासी थी। अगला प्रश्न है कि 17 मार्च 2022 को दूसरा भारत इंडोनेशिया सुरक्षा संवाद कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो यह जकार्ता इंडोनेशिया। इंडोनेशिया आप जानते हो प्रस्तावित नई राजधानी जो है वो नुसंतारा होगी। अगला है आपका 17 मार्च 2022 को जारी हुरन ग्लोबल रिच लिस्ट 2022 में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो टेस्ला स्पेस एक्स के प्रमुख एलन मस्क हैं, जिनकी कुल वेल्थ इसके अकॉर्डिंग 250 यूएस बिलियन डॉलर है। शामिल नए अरबपति एक सौ तिरपन हैं और सूची में अमेजन के जेफ बेजोस यूएस जो है एक सौ अट्ठासी यूएस बिलियन डॉलर के साथ दूसरे स्थान पर हैं। सूची में कुल शामिल अरबपति तीन हज़ार तीन सौ इक्यासी हैं। विश्व में सर्वाधिक अरबपति इसके अनुसार चाइना से है, यूएस से है, फिर भारत तीसरे पर है। सूची में मुकेश अंबानी 103 बिलियन यूएस डॉलर के साथ नौवें स्थान पर हैं। अगला प्रश्न है कि 18 मार्च 2022 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के नेतृत्व में संयुक्त राष्ट्र निर्वहनीय विकास समाधान नेटवर्क द्वारा विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2022 है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 में भारत को जो है कौन सा स्थान मिला है? तो एक सौ छत्तीसवां स्थान मिला है। तो 146 देशों में भारत की रैंक 2022 में 136 है, 2021 में एक सौ उनतालीस रहा है। तो थोड़ा यहाँ पर आपको सुधार देखने को मिल रहा है। वहीं पर फिनलैंड ने टॉप किया है, दूसरे पर डेनमार्क है, तीसरे पर आइसलैंड है। सबसे खराब पोजीशन जो है, सबसे कम खुशहाल जो है अफगानिस्तान है। वहीं पर पड़ोसी देशों में चाइना बहत्तर है, नेपाल चौरासी है, श्रीलंका इंडिया से जो है थोड़ा ऊपर भी है एक सौ सत्ताईस है, बांग्लादेश जो है तो यहाँ पर आप पड़ोसी देशों में देखेंगे तो सभी जो है वो सबसे ज़्यादा खुशहाल हैं भारत से। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि 15 फरवरी 2022 को किस संगठन संस्था ने सिगरेट समेत सभी तंबाकू उत्पादों की लत छुड़ाने में लोगों की मदद करने हेतु क्विट टबैको ऐप लॉन्च किया है? तो यह डब्ल्यू एच ओ लॉन्च किया है। 11 मार्च 2022 को स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुसंधान संस्थान सिप्री द्वारा विश्व में पारंपरिक आयुधों के स्थानांतरण की स्थिति पर वार्षिक रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय स्थानांतरण प्रवृत्तियां 2021 जारी की गई है। इसके अनुसार वर्ष 2017 से 21 की अवधि में विश्व के शीर्ष शस्त्र आयात देशों की सूची में किसी शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है तो यह भारत को जो है शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। इस रिपोर्ट के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रमुख आयुधों के हस्तांतरण की मात्रा वर्ष 2012 से 16 की तुलना में वर्ष 2017-21 में चार दशमलव छः प्रतिशत जो है कम रहा, लेकिन वर्ष सात से ग्यारह की तुलना में तीन दशमलव नौ प्रतिशत अधिक रहा है। अगला जो फैक्ट दिया है सिपरी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अति महत्वपूर्ण है। निर्यातक आयातक यहाँ पर जो बात की गई है तो विश्व के पांच जो है शस्त्र निर्यातक देश एवं हिस्सा दिया गया है। तो सबसे ज़्यादा जो है निर्यातक जो कंट्री है, यानी बाहर को जो है, बाहर की जो देश हैं, यूएसए के बाहर देशों में जो है निर्यात करने वाला यूएसए जो है सबसे ज़्यादा हथियार बेचने वाला है, उनतालीस प्रतिशत है पूरा जो निर्यात होता है, उनतालीस परसेंट हिस्सा। दूसरा रसिया है, तीसरा फ्रांस है, चौथा चाइना है, पांचवें पर जर्मनी है। वहीं पर आयात करने में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो आयात करता है वो अपना प्यारा भारत है। हथियार मंगाने में नंबर वन है ये भारत जो है ग्यारह परसेंट है ओवरऑल आयातक में। दूसरे पर सऊदी अरब है, तीसरे पर मिस्र है, चौथे पर ऑस्ट्रेलिया है, पांचवें पर चाइना है। तो ये सब है। वहीं पर सत्रह से इक्कीस की अवधि के दौरान ये शीर्ष पांच आपूर्तिकर्ता देश विश्वव्यापी शस्त्र निर्यातों का कुल सतहत्तर प्रतिशत हित उत्तरदायी है, जबकि यहाँ पर सत्रह से इक्कीस के दौरान शीर्ष पांच आयातकों के विश्वव्यापी शस्त्र की कुल अड़तीस परसेंट का आयात निर्यात जो है आयात किया है। तो आपको जो याद रखना है शीर्ष निर्यातक तो यूएसए, रसिया, फ्रांस, चाइना और जर्मनी, तो टॉप थ्री को याद रखो और इधर भी टॉप थ्री को याद रखो। तो भारत की कंडीशन क्या है, सबसे ज़्यादा आयातक जो है कंट्री में नंबर वन है भारत। ओवरऑल जो आयात करता है पूरा वर्ल्ड, उसमें ग्यारह परसेंट हिस्सा भारत रखता है। इसी के साथ सत्रह से इक्कीस की अवधि में भारत को जो सबसे ज़्यादा आयात तो करता ही है, लेकिन भारत भारत ने सबसे ज़्यादा किस कंट्री से आयात किया है, तो जितना भी आयात किया हंड्रेड परसेंट में आप देखेंगे छियालीस परसेंट तो रसिया से ही मंगाया है। तो रसिया जो है सबसे ज़्यादा सप्लायर रहा है भारत का। इसके बाद फ्रांस ने भी, फ्रांस से भी आयात किया गया, तीसरे पर यूएसए रहा है। तो रूस नंबर वन है यहाँ पर आपूर्तिकर्ता में शस्त्रों के। ठीक है, तो सिपरी रिपोर्ट के अनुसार आपको ध्यान देना है। तो सबसे नंबर वन निर्यातक में देखोगे तो सबसे ज़्यादा निर्यातक जो रहा है वह यूएसए रहा है दोस्त। ठीक है, कौन सा यूएसए है। दूसरे पर जो है वो रसिया है, दूसरे पर रसिया है और तीसरे पर जो रहा है वह फ्रांस रहा है। तो यूआरएफ, ठीक है। इसके बाद आपूर्तिकर्ता में जो है इंडिया नंबर वन रहा है, दूसरे पर जो है वो यूएई रहा है, यूनाइटेड अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात हो गया। संयुक्त पहले पे इंडिया है आपूर्ति में, दूसरे पर अरब अमीरात नहीं रहा, सऊदी अरब होगा, ठीक है। हाँ, दूसरे पर सऊदी अरब है, ठीक है, तो दूसरे पर सऊदी अरब है।
और तीसरे पर कौन सा रहा है? मिस्र रहा है। और सबसे ज़्यादा आपूर्तिकर्ता इंडिया को, तो इंडिया रहा ही है, सबसे ज़्यादा सप्लायर जो है वो रसिया है, तो रूस से सबसे ज़्यादा, फ्रांस दूसरा, तीसरा यूएसए है। आगे बढ़ो। अगला है आपका 2 मार्च 2022 को institute for economic and peace द्वारा वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2022 का आठवां जो संस्करण जारी किया गया, इसमें भारत जो कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2022 में भारत का स्थान 12वां स्थान है, टोटल एक देशों में। वहीं पर सबसे ज़्यादा आतंकवाद से प्रभावित जो देश है वो अफगानिस्तान है, दूसरे पर इराक, तीसरे पर सोमालिया है। और भारत का स्थान कौन सा है? बारहवां स्थान है। पहले पर कौन सा सबसे आतंकवाद प्रभावित है? अफगानिस्तान है, जो कि सबसे इसमें आपने देखा था सबसे अशांत देश में रहा भी है ये, अशांत देश में, ठीक है। यानी जो वैश्विक शांति सूचकांक आपने देखा था 135 रैंक भारत की रही, आइसलैंड टॉप पर रहा, सबसे खराब पोजीशन अफगानिस्तान की रही है। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा आतंकवाद प्रभावित देश है। इतना ही याद रखना है और भारत की स्थिति को याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में जो है ये फायर है, फायर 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 पावर है, तो फायर यानी फोर, इस तरह याद रखो, चौथा इंडेक्स। आगे बढ़ते हैं। तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में इंडिया की रैंक कितनी है? फायर पावर, ठीक है, फायर फोर, तो चार रैंक है 2022 में। इसमें शामिल देशों में इनकी संभावित क्षमता के आधार पर रैंकिंग प्रदान की जाती है, जिसकी गणना जो है भूगोल से लेकर लॉजिस्टिक क्षमता तक 50 व्यक्तिगत कारों के, ये सब छोड़ो, आपको याद रखना है। फायर पावर इंडेक्स में इंडिया के रैंक जो है वो चौथे नंबर पर है, नंबर वन यूएसए है, दूसरा रसिया है, तीसरा चाइना है। सबसे खराब पोजीशन है आइसलैंड की फायर पावर इंडेक्स में, क्यों? क्योंकि सबसे यह शांति देश भी है, शांति जहाँ होगा जहाँ पर कोई आग नहीं होगी, इस तरह फायर पावर है ना, इस तरह थोड़ा इसे दिमाग में रखो, याद रहेगा। तो सबसे शांत देश, शांत देश आइसलैंड रहा, यहाँ पर बिल्कुल नंबर वन खराब पोजीशन पे आ गया है। इंडिया के रैंक चार है। भारत के पड़ोसी देशों की स्थिति में आप देखोगे तो पड़ोसी देशों में भारत से अच्छी पोजीशन पर पाकिस्तान नौवें स्थान पर रहा, बांग्लादेश छियालीसवीं पे गया, शायद श्रीलंका सेवेंटी नाइन है, नेपाल का वो एक सौ उन्नीसवां स्थान है, भूटान के एक सौ इकतालीसवां। तो पाकिस्तान थोड़ा भारत से बेटर रहा क्योंकि इंडिया का स्थान जो है वो चौथा रहा है, तो पाकिस्तान जो है वो नौवें पर है। तो यहाँ पर जो पड़ोसी देश देखेंगे तो इंडिया से क्या है, ख़राब ही है। मैटर बोला क्या मैंने, तो ध्यान ध्यान देना है, ठीक है, <laughs> चौथा स्थान है। तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल सभी की क्या है, ख़राब पोजीशन है इंडिया से, क्योंकि आपसे स्टेटमेंट में जो पूछेगा वो रैंक पड़ोसी देशों के ना पूछ करके आपसे पूछ लेगा कि पड़ोसी देशों में कौन सा बेटर है या कौन सा ख़राब है। तो सभी की हालत क्या है, इंडिया से ख़राब ही है।
ये भी आपके पीसेस वगैरह में पूछा जा सकता है आरओ में, बस बाकी और कहीं नहीं पूछा जाएगा वनडे एग्जाम में। अगला आप देखो, 18 जनवरी 2022 को इंडोनेशिया की संसद ने देश की नई राजधानी से संबंधित विधेयक को मंजूरी प्रदान की। इस देश की नई राजधानी का नाम क्या होगा? तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता से क्या नुसंतारा डूब रही है। आगे देखो, 25 जनवरी 2022 को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, तो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है। वर्ष 2021 यानी जो बाईस में जारी किया गया, तो भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2021 में इंडिया की रैंक कितनी है? तो इंडिया की रैंक है 85, पचासीवां स्थान है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में शीर्ष पर यानी सबसे कम भ्रष्टाचार आपको देखने को मिलेगा डेनमार्क है, दूसरा फिनलैंड है, तीसरा न्यूजीलैंड है। सबसे भ्रष्ट जो देश देखेंगे वो दक्षिण सूडान है, सर्वाधिक भ्रष्ट है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में किस देश ने भारतीय व्यापारियों को बिना वीजा प्रवेश की अनुमति देने की घोषणा की है? तो यह मालदीव। किसको? मालदीव के भारतीय व्यापारी जो है वो बिना वीजा के अपना एंट्री करें, किसको? मालदीव में। अगला आया, मार्च 2022 में जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक है, तो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में इंडिया की जो रैंक है 131 है, 131 है। याद रखना है आपको, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक जारी कौन करता है? तो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में इंडिया की रैंक 131 है। अमेरिकी think tank the Heritage Foundation द्वारा जारी किया जाता है। सूचकांक जो तैयार किया जाता है 12 मापदंड है, 4 स्तंभ दिए गए हैं। कानून सीमित सरकार है, नियामक दक्षता, खुले बाजार। तो बेसिकली यूपीएससी में स्टेटमेंट वगैरह देकर पूछा जाने वाला प्रश्न होता है। ये सब पीसीएस वगैरह हम बहुत टफ बनाएंगे, स्टेटमेंट दे देंगे, स्तंभ पूछ लेंगे आपसे। इसके अलावा आपसे वनडे एग्जाम में बस रैंक पूछ लेंगे, जारी कौन करता है यही पूछेंगे आर वगैरह में, ठीक है। तो इसी को आपको ध्यान देना है, आप बाकी डिटेल में आपको नहीं पढ़ना है। बाकी पीएचडी करना है, पीडीएफ आपको मिली जाएगी, कमेंट बॉक्स में जाइएगा, वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। आपको याद रखना है, द हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा जारी किया जाता है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक। इंडिया की रैंक 131 है, नंबर 1 सिंगापुर है, दूसरा स्विट्जरलैंड, तीसरा आयरलैंड है। सबसे खराब पोजीशन उत्तर कोरिया की है। और उत्तर कोरिया ही कौन सा रहा है सबसे खराब वाले में, जिसमें आपका प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक रहा एक सौ पचासवें स्थान पर। आगे बढ़ते हैं और भारत की स्थिति को याद रखा जा सकता है। आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पीसीएस में स्टेटमेंट वगैरह पूछ लेगा कि प्रायः गैर स्वतंत्र गैर स्वतंत्र देशों की श्रेणी में शामिल होने वाला है, 131 रैंक के साथ है इंडिया। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में गैर स्वतंत्र देशों की श्रेणी में शामिल।
तो भारत के पड़ोसी देश को भी देख लो, यहाँ पर चौरानवे भूटान है। इंडिया की रैंक कितनी है आर्थिक स्वतंत्रता में? एक सौ इकतीस है। अब एक सौ इकतीस से खराब पोजीशन में आपको यहाँ पर बांग्लादेश दिख रहा है, नेपाल है, पाकिस्तान यहाँ पर है। तो बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान खराब पोजीशन है इंडिया से, और श्रीलंका की भी है। बाकी भूटान ही थोड़ा ठीक है, बाकी सभी की पोजीशन क्या है, खराब ही दिख रही इंडिया से आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में। कौन जारी करता है? द हेरिटेज फाउंडेशन है, जो कि अमेरिकी थिंक टैंक है। टॉप किसने किया है? तो सिंगापुर ने टॉप किया, स्विट्जरलैंड जो है दूसरा रहा, आयरलैंड तीसरा रहा है, इंडिया जो है एक सौ इकतीस रहा। आगे बढ़ते हैं और वहीं पर आपसे जो है ब्रिक्स ब्रिक्स देशों में अगर तुलना पूछा जाए तो ब्रिक्स देशों में देखेंगे तो एक सौ इकतीस तो भारत की है ही है, एक सौ इकतीस भारत है, दक्षिण अमेरिका एक सौ बारह है, ब्राज़ील एक सौ तैंतीस है, एक सौ तेरह रसिया है, एक सौ अट्ठावन चाइना है। तो भारत से यहाँ पर बेटर आपको केवल रसिया दिख रहा है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में, बाकी सबकी खराब ही पोजीशन है। तो स्टेटमेंट वगैरह पीसीएस में टफ पेपर बनाएंगे तब पूछ लेंगे आपसे, बाकी आपको ज़्यादा डिटेल में जो है नहीं पढ़ना है। बस इसी के साथ जो है आपका पूरा का पूरा जो आर्थिक यानी अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य से कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आर्थिक होगा। तो आइए कुछ प्रश्न बचे हैं, कंप्लीट कर लो। नौ फरवरी 2022 को किसी प्रतिष्ठित अमेरिकी मैगजीन टाइम द्वारा किड ऑफ द ईयर चुना गया है? तो ग्यारह वर्षीय अमेरिकी छात्र हैं ओरियान जीन। फरवरी 2022 में कहाँ विश्व की पहली हाइड्रोजन संचालित फ्लाइंग बोट द जेट के लॉन्च की घोषणा की गई है? तो दुबई में, यूनाइटेड अरब अमीरात। दुबई की firm the jet zero emission द्वारा। फरवरी 2022 में अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में किस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में यूएसए ने टॉप किया है और वहीं पर इंडिया की जो स्थान है तिरालीसवें स्थान पर है, जबकि 2021 में जो है ये चालीसवें स्थान पर रहा है। तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा जो सूचकांक है ये यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इंटेलेक्चुअल सेंटर द्वारा प्रकाशित किया जाता है। और शीर्ष पाँच तो यूएसए ने टॉप किया ही है, इसके बाद यूके है, फिर जर्मनी है, स्वीडन, फ्रांस है। सबसे खराब पोजीशन वेनेजुएला की है। वहीं पर ब्रिक्स देशों में देखेंगे तो ब्राज़ील छत्तीस है, रसिया बत्तीस है, चाइना चौबीस है, दक्षिण अफ्रीका जो है ये पैंतालीस नंबर पर है, जबकि इंडिया का स्थान क्या है, तिरालीस है। तो यहाँ पर जो है दक्षिण अफ्रीका इंडिया की खराब है, बाकी ब्रिक्स में देखेंगे थोड़ा बेटर ही है ब्राज़ील, रसिया और चाइना, किसे इंडिया से।
अगला प्रश्न है कि 14 से 15 फरवरी 2022 के मध्य भारत सरकार ने किन दो देशों की सरकारी किन दो देशों की सरकारों के साथ साझेदारी में समुद्री प्रदूषण का मुकाबला करने हेतु वर्चुअल एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन किया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर की बात है। तो ऑस्ट्रेलिया सिंगापुर के साथ जो है भारत ने समुद्री प्रदूषण का मुकाबला करने हेतु वर्चुअल एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन किया चौदह से पंद्रह फरवरी 2022 के मध्य। फरवरी 2022 में ब्रिटेन के मीडिया संस्थान the economics the Economist group की इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा लोकतंत्र सूचकांक, तो लोकतंत्र सूचकांक 2021 जारी किया गया है। इसमें शीर्ष स्थान जो है वो नॉर्वे को मिला है। कौन सा नॉर्वे? और प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भी नॉर्वे क्या है? नंबर वन है। तो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है प्रेस को। प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भी नॉर्वे नंबर वन है और यहाँ पर लोकतंत्र में भी नॉर्वे नंबर वन है। इस तरह थोड़ा याद रखने का तरीका याद रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर नॉर्वे नंबर वन, न्यूजीलैंड दूसरा है, फिनलैंड तीसरा है और भारत को भी जो है, ठीक है। तो इसमें प्रश्न रहा किस स्थान को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, तो इंडिया की जो रैंक है यहाँ पर दी नहीं, इंडिया की रैंक आप पढ़ते हो लोकतंत्र सूचकांक 2021 में इंडिया की रैंक जो है वो कितनी है दोस्त? छियालीसवें स्थान पर है, ठीक है। और जो कि छियालीसवें स्थान के साथ जो है स्थिति अगर पूछी जाती है तो त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र की श्रेणी में भारत जो है वो शामिल है। यहाँ पर लोकतंत्र भारत के सबसे बड़ा लोकतंत्र वाला देश है, लेकिन त्रुटिपूर्ण है यहाँ पर लोकतंत्र, समझ रहे हैं आप। नॉर्वे नंबर वन है, इस तरह याद रखिएगा। और इसी के साथ पूरा का पूरा आपका जो है अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य कंप्लीट हो जाता है। वीडियो का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिलता रहेगा दोस्त। टॉपिक वाइज कवर करते चलेंगे, पूरा एक ही वीडियो में समाप्त करते चलेंगे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। Thanks for watching.